नमस्कार साथियों, यदि आप भी शिक्षक भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, kvs के लिए सपना देखा है तो आप अपने सपने को पूरा कर सकते हैं। जी हाँ साथियों, बताना चाहेंगे kvs धीरे धीरे पूरे देश भर से जितने भी kvs के विद्यालय हैं सभी में से धीरे धीरे वैकेंसी रिलीज हो रही है और जैसे ही वैकेंसी रिलीज हो रही है तो हम आपको वीडियो बना के इस चैनल पे अपलोड कर रहे हैं, तो आप देख सकते हैं। आपको बताना चाहूँगा पीआरटी, पीजीटी, टीजीटी और भी विभिन्न पदों पर वैकेंसी है, जैसे कि बाल वाटिका टीचर जो कि प्री प्राइमरी लेवल की होती है। पूरी जानकारी विस्तार से जानेंगे कैसे आपको अप्लाई करना है। सबसे महत्वपूर्ण बात साथियों, इंटरव्यू के आधार पर ये आपकी वैकेंसी है। आप इंटरव्यू के आधार पर इन आधार पर इन भर्तियों में चयन कर सकते हैं अपना। और बताना चाहूँगा महत्वपूर्ण बात, सभी राज्यों से कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि ये केंद्र सरकार की वेब वो है ऑफिशियल, मतलब कि साथियों केंद्र सरकार के अधीन आता है kvs, तो इसका मतलब पूरे देश भर से सभी अभ्यर्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। बताना चाहूँगा साथियों, कॉन्ट्रैक्चुअल स्तर पर ये वैकेंसी आपकी होने वाली है। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दूंगा, क्या एज लिमिट मांगी गई है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, पीआरटी के लिए क्या है, बाल वाटिका के लिए क्या है, टीजीटी पीजीटी के लिए क्या है और टेट सी टेट वालों वालों के लिए भी अप्लाई करना है या नहीं करना है, या कैसे आपका सी टेट पेपर टू चाहिए या पेपर वन चाहिए, तो पूरी जानकारी विस्तार से जानेंगे। उससे पहले यदि आप चैनल से नहीं जुड़े तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कीजिए ताकि इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचती रहे। जैसा कि साथियों आप सभी जानते हैं, पूरे देश भर से धीरे धीरे kvs केंद्रीय विद्यालय अपनी इन वैकेंसीज को रिलीज कर रहे हैं और जैसे जैसे कॉन्ट्रैक्चुअल स्तर पर ये वैकेंसीज आ रही है, सबसे महत्वपूर्ण बात, आप जब इनमें सेलेक्ट हो जाओगे तो आपको एक अनुभव मिल जाएगा, एक आपको बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस हो जाएगा, तो आप सीधे इनमें भी अप्लाई कर सकेंगे। तो जा चलिए पूरी जानकारी विस्तार से जान लेते हैं आखिरकार कौन-कौन से पदों पर यह वैकेंसी निकली है। तो मैं साथियों आपको बताना चाहूँगा, आप देख सकते हैं इसमें इसमें क्लियरली लिखा हुआ है, जो कि देख सकते हैं आप, सत्र 2024-25 हेतु विशुद्ध रूप से अंशकालीन संविदा शिक्षकों की आदि की भर्ती हेतु साक्षात्कार, यानी कि कॉन्ट्रैक्चुअल टीचर्स के लिए इंटरव्यू शुरू हो शुरू है, जो कि इंटरव्यू की तार इंटरव्यू की तारीख भी दी हुई है और दिन भी दिया हुआ है। देख सकते हैं 16 फरवरी शुक्रवार से 17 फरवरी शनिवार, यानी कि दो दिन आपका इंटरव्यू चलने वाला है। ऑफलाइन मोड आपको माध्यम से अप्लाई करना है। 18 से 65 वर्ष आपकी इसमें आयु होनी चाहिए। साथ में आप देख सकते हैं, आप इसे ध्यानपूर्वक पढ़िएगा। केंद्रीय विद्यालय जगदलपुर, यानी कि जी हाँ साथियों, जगदलपुर में ये वैकेंसी निकली है। जगदलपुर में अंशकालीन संविदा शिक्षकों के विभिन्न पदों के लिए दिनांक 16 फरवरी 2024 शुक्रवार और 17 फरवरी 2024 शनिवार को पीएम श्री केंद्रीय विद्यालय जगदलपुर परिसर में चल साक्षात्कार का आयोजन किया जा रहा है। इच्छुक अभ्यर्थियों से अनुरोध है कि वे विद्यालय की ऑफिशियल वेबसाइट जो कि यह है साथियों, नोट डाउन कर लीजिए, W W W dot Jagdalpur dot K V S dot A C dot in में दिए गए आवेदन प्रपत्र को डाउनलोड करें। मैं अभी आपको डाउनलोड किए हुए आवेदन पत्र को भी दिखाऊंगा।
आप देख सकते हैं विषयवार न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता, वेतन एवं सेवा शर्तों तथा विस्तृत जानकारी को भली भांति पढ़ ले एवं पद। जी हाँ साथियों, मैं पहले ही बताता हूँ अपनी हर एक वीडियो में कि आपको नोटिफिकेशन पूरी तरीके से ध्यानपूर्वक पढ़ना है, उसके बाद हमें अप्लाई करना है। विषयवार नियत दिनांक को प्रातः आठ साढ़े आठ बजे से साढ़े दस बजे तक पंजीयन एवं चल साक्षात्कार हेतु समस्त मूल प्रमाण पत्रों एवं उनकी स्वहस्ताक्षरित छाया प्रतियां एवं दो फो, नवीनतम फोटो के साथ पीएम श्री केंद्रीय विद्यालय जगदलपुर में उपस्थित होना सुनिश्चित करना होगा। इसके अलावा किसी और अन्य माध्यम से आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा। जी हाँ साथियों, देख सकते हैं आप, पूरी जानकारी मैं आपको बता देता हूँ। देख सकते हैं इसमें आप दिनांक एक को तो इन जो कि ये वाले पद है इनका इंटरव्यू होने वाला है और सत्रह तारीख को, सत्रह फरवरी को इन पोस्ट का जो ये पोस्ट है इनका इंटरव्यू होने वाला है। तो आप देख सकते हैं स्नातकोत्तर शिक्षक यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन टीचर, प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक यानी कि टीजीटी, और साथ में काउंसलर, खेलकूद प्रशिक्षक, स्टाफ नर्स, योग प्रशिक्षक, इनका आपका 16 फरवरी को इंटरव्यू होना है, जो कि आप देख सकते हैं। स्नातकोत्तर शिक्षक यानी कि ग्रेजुएशन टीचर में पीजीटी में चाहिए हिंदी, बायोलॉजी, गणित, फिजिक्स, केमिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, कॉमर्स, अंग्रेजी के लिए टीचर चाहिए। प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक यानी कि ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर टीजीटी में हिंदी, विज्ञान, गणित, अंग्रेजी, सामाजिक विज्ञान, संस्कृत के लिए आपको ये मांगा गया है और फिर उसके बाद में ये वैकेंसी है। अब बात करते हैं हम सत्रह तारीख को, यानी कि सत्रह को कौन-कौन से इंटरव्यू होने हैं, तो आप देख सकते हैं एक बार इसमें स्नातकोत्तर शिक्षक जो कि कंप्यूटर साइंस से है पीजीटी में, प्राथमिक शिक्षक यानी कि पीआरटी का, कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर, विशेष शिक्षक यानी कि स्पेशल एजुकेटर, संगीत शिक्षक, म्यूजिक टीचर, बाल वाटिका टीचर, जी हाँ जी, जो कि प्राइ-, प्री प्राइमरी लेवल के लिए होती है। तो मैं इंटरव्यू डेट आपको बता चुका हूँ कौन-कौन से पोस्ट की कब कब एग्जाम होनी है। आप देख सकते हैं इनकी क्वालिफिकेशन भी एक बार और साथ में इनका जो वेतन है वो भी देख लेंगे। साथ में देख सकते हैं आप ये पीजीटी के लिए है जो कि इंग्लिश, हिंदी, मैथ्स, भौतिकी, रसायन, जीव विज्ञान, अर्थशास्त्र एवं कॉमर्स। तो देख सकते हैं two years integrated post graduate MSc course of regional college से होनी चाहिए, साथ में एनसीईआरटी से। और इसका जो वेतन है साथियों वो देख सकते हैं सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ दिया जाएगा। और बाकी की ये क्वालिफिकेशन चाहिए, यदि आप ऊपर वा-, ये वाली नहीं है तो ये वाली आपके पास में, ये वाली आपके पास में होनी चाहिए। अब बात करते हैं पीजीटी इकोनॉमिक्स के लिए भी देख सकते हैं आप, पीजीटी कॉमर्स के लिए भी है, जी हाँ, और एक बार ज़रूर चेकआउट कीजिएगा वीडियो को, देख सकते हैं आप। साथ में पीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए भी ये वैकेंसी दी हुई है, जो कि 50% अंकों के साथ में ये वाली क्वालिफिकेशन आपके पास में होनी चाहिए, बीई या बीटेक कंप्यूटर साइंस या IT.
और साथ में आप देख सकते हैं इन इनमें भी आपके पास में बीएड कंपलसरी होना चाहिए, तभी आप आवेदन कर सकेंगे। अगर बीएड नहीं है तो आप, आप आवेदन नहीं कर सकेंगे। और हिंदी और इंग्लिश में पढ़ाने का आपको मौका दिया जाएगा, किसी अन्य भाषा में आप नहीं पढ़ा सकेंगे। कंप्यूटर ऑफ एप्लीकेशन की आपके पास में नॉलेज भी होनी चाहिए अगर पीजीटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो। अब बात करते हैं ट्रेन ट्रेन ग्रेजुएट टीचर जो कि टीजीटी के लिए है। अंग्रेजी, हिंदी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, संस्कृत में ये वैकेंसी है, देख सकते हैं। फोर इयर्स इंटीग्रेटेड कोर्स होना चाहिए जो कि बैचलर डिग्री में फिफ्टी प्रतिशत मार्क्स होने चाहिए। यदि चार साल का इंटीग्रेटेड कोर्स आपके पास नहीं है तो आपके पास में बैचलर डिग्री होनी चाहिए जो कि थ्री इयर्स की होती है और उसमें भी पचास प्रतिशत मार्क्स होने चाहिए। साथ में आप देख सकते हैं यदि आप टीजीटी संस्कृत के लिए अप्लाई करते हैं तो तीनों साल आपने संस्कृत किया होना चाहिए, यानी कि संस्कृत ऑनर्स, या फिर टीजीटी हिंदी में भी आपने हिंदी ऑनर्स, या फिर टीजीटी इंग्लिश जो भी तीनों साल पढ़ा हो। और फोर टीजीटी एसएसटी यानी कि सोशल साइंस के लिए, यानी कि सामाजिक विज्ञान के लिए आपके पास में टू होने चाहिए, दो सब्जेक्ट्स होने चाहिए इनमें कंपलसरी। जैसे कि ये वाले सब्जेक्ट्स दिए हुए हैं हिस्ट्री में, जैसे कि हिस्ट्री है, जियोग्राफी है, इकोनॉमिक्स है एंड पॉलिटिकल साइंस है, या फिर इनमें से दो होने चाहिए, हिस्ट्री या जियोग्राफी में से एक होना चाहिए। साथ में देख सकते हैं फोर टीजीटी मैथ्स के लिए बैचलर डिग्री होनी चाहिए। इन वाले सब्जेक्ट्स में एक बार आप ज़रूर इसे चेकआउट कीजिएगा, जिसमें कि स्टैटिक्स है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री, इलेक्ट्रॉनिक्स है, कंप्यूटर साइंस है। साथ में आपके यदि आप साइंस से भरते हैं टीजीटी के लिए तो साइंस में बोटेनी, जूलॉजी एंड केमिस्ट्री होनी चाहिए, आप सभी को पता होगा। और साथ में देख सकते हैं इसमें आपके पास में टैट भी क्लियर होना चाहिए जो कि पेपर टू होता है। जी हाँ साथियों, आपके पास में टैट क्लियर होना चाहिए, सी टैट खास करके। और देख सकते हैं बीएड भी आपकी क्लियर होनी चाहिए। साथ में इसमें भी आपको हिंदी या इंग्लिश में पढ़ाने का अनुभव होना चाहिए, नॉलेज ऑफ कंप्यूटर की एप्लीकेशन का ज्ञान होना चाहिए। अब इसकी बात करें वेतन की, तो वेतन देख सकते हैं आप, इसका वेतन छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये दिया हुआ है। अब चलते हैं नीचे, देख सकते हैं प्राथमिक शिक्षक यानी कि पीआरटी, पीआरटी के लिए बहुत अच्छी वैकेंसी है ये। एमएसएससी यानी कि आपके पास में एसएसएससी या फिर इंटरमीडिएट, मतलब कि कह सकते हैं ट्वेल्थ पास आप होने चाहिए पचास प्रतिशत अंकों के साथ में। और देख सकते हैं पचास प्रतिशत अंकों के साथ में बेसिक टीचर में डिप्लोमा किया होना चाहिए, या तो आपके पास में डीएड होना चाहिए या फिर बीएलएड या फिर डीएलएड, यानी कि डीएड यानी कि डिप्लोमा एजुकेशन या फिर बीएलएड यानी बैचलर एलिमेंट्री एजुकेशन, या फिर डीएलएड का मतलब है डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन। जी हाँ साथियों, जेबीटी जैसे कि एसटीसी ये सब डिप्लोमा इसमें चलेंगे। और आपको बता दूं मैं साथियों, देख सकते हैं आप pass in T central teacher eligibility test पे, यानी कि पहली से पाँचवीं तक के लिए अगर पढ़ाते हैं तो आपके पास में पेपर सी टेट का क्लियर होना चाहिए। साथ में देख सकते हैं हिंदी एंड इंग्लिश में मैं मीडियम में पढ़ाने का यही है और कोई तीसरी भाषा इसमें नहीं है पढ़ाने के लिए। साथ में देख सकते हैं आप कंप्यूटर ऑफ एप्लीकेशन में नॉलेज होनी चाहिए, आपको थोड़ा बहुत ज्ञान होना चाहिए। इसके अगर वेतन की बात करें तो इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये इसमें वेतन दिया गया है, जो कि देख सकते हैं आप। अब बात करते हैं बाल वाटिका टीचर्स के लिए, तो बाल वाटिका टीचर्स में आपके पास में पास यानी कि ट्वेल्थ पास होनी चाहिए और साथ में डिप्लोमा होना चाहिए नर्सरी टीचर एजुकेशन में, यानी कि एन टी टी या फिर आपके पास में डी ई सी एड का सर्टिफिकेट या डिप्लोमा होना चाहिए। आप देख सकते हैं इसमें इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये बहुत अच्छा सुनहरा अवसर है ये। नर्स की बात करें, महिला चाहिए नर्स, जो कि सात सौ पचास रुपये प्रतिदिन इनकी सैलरी होगी और मान्यता प्राप्त संस्थान से नर्सिंग में इनकी डिग्री होनी चाहिए, वो भी तीन साल की होनी चाहिए। देख सकते हैं जनरल में। खेल प्रशिक्षक यानी कि स्पोर्ट्स कोच की बात करें तो स्पोर्ट्स कोच में साथियों खेल प्रशिक्षक में आपके पास में मान्यता विश्वविद्यालय या फिर बी पी एड या फिर बी एम पी एड विशेषज्ञता के साथ में राज्य स्तर पर प्रतिनिधित्व आपने किया होना चाहिए। शूटिंग, हैंडबॉल, आर्चरी, एथलेटिक्स या विशेषज्ञ को प्राथमिकता दी जाएगी। साथ में इनका जो वेतन है वो भी देख सकते हैं, इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये आपको मिलेगा इंटरव्यू में चयन होने के बाद में। कंप्यूटर अनुदेशक यानी कि कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की यदि बात करें तो देख सकते हैं आप कम से भी कम पचास परसेंट अंकों के साथ में विश्वविद्यालय से आपने डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए। साथ में ये भी देख सकते हैं, ये भी क्वालिफिकेशन इसमें दी हुई है और साथ में ग्रेजुएशन पीजी भी चाहिए, पीजीडीसीए होनी चाहिए या फिर या फिर PG with PGDCA O level from DOEACC से होनी चाहिए। प्राथमिक के लिए यदि बात करें तो साथियों इसमें इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये आपको इसमें वेतन दिया जाएगा। माध्यमिक कक्षा के लिए छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये आपको वेतन दिया जाएगा। योग शिक्षक की यदि बात करें तो योग शिक्षक में साथियों इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये आपको वेतन दिया जाएगा, जिसमें कि स्नातक या समकक्ष योग्यता एवं योग्य में मान्यता प्राप्त संस्थान द्वारा एक वर्ष का प्रशिक्षण आपका होना चाहिए। साथ में विशेष शिक्षक की बात करें हम स्पेशल एजुकेटर की, तो आप देख सकते हैं इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये आपको इसमें वेतन दिया जाएगा। ट्वेल्थ पास आप होने चाहिए या फिर डीएड या स्पेशल एजुकेशन इनमें कैटेगरी में होनी चाहिए, यानी कि इतने सारी क्वालिफिकेशन में से एक क्वालिफिकेशन आपके पास में होनी चाहिए। कुल मिलाकर के साथियों इसमें ग्यारह क्वालिफिकेशन दी हुई है स्पेशल एजुकेटर में, तो आप ध्यानपूर्वक इस वीडियो को रोक करके देखिएगा या फिर नोटिफिकेशन पढ़ने के बाद में आप देखिएगा। वेबसाइट बता ही चुका हूँ, वेबसाइट पर जैसे ही आप जाओगे, होम पेज पर जाओगे तो वहाँ पर अनाउंसमेंट सेक्शन में आपको मिल जाएगा फॉर्म भी, और यानी कि वो आपको फॉर्म भी मिल जाएगा और ये पूरी जानकारी मिल जाएगी नोटिफिकेशन। काउंसलर की बात करें तो काउंसलर में आप देख सकते हैं बीए बीएससी साइकोलॉजी में होनी चाहिए, छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये आपको वेतन दिया जाएगा। जी हाँ, विद्यालय की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकेंगे। देख सकते हैं विद्यालय की website Jagdalpur K V S E C dot in से आवेदन पत्र को डाउनलोड कर सकेंगे। बहुत ही अच्छा सुनहरा अवसर है साथियों, और क्लियरली मैं बता दूं आपको, देख सकते हैं आप ये वैकेंसी साथियों जो कि आप सभी जानते हैं जगदलपुर छत्तीसगढ़ में है। यदि आप सूटेबल है जाने के लिए तो आप जा सकते हैं, और वरना आप अपने ज़िले में या फिर आप अपने यहाँ पर साथियों अपने ही राज्य में वेट कीजिए। आपके यहाँ पे जो kvs है उसमें वैकेंसी जल्द से जल्द आने वाली है, क्योंकि अब शुरू हो चुका है दौर वैसे तो kvs में वैकेंसीज़ का। जी हाँ, आप देख सकते हैं इसमें एक और मैं महत्वपूर्ण बात आपको बता दूं साथियों, देख सकते हैं आप, बाल वाटिका शिक्षक पद के लिए एनटीटी पास अभ्यर्थियों को प्राथमिकता दी जाएगी। जी हाँ साथियों, यदि आप एनटीटी पास है तो आपको बाल वाटिका में प्राथमिकता दी जाएगी। ध्यान से आपको जानना है, यदि आपने एनटीटी किया हुआ है तो आपको इसमें प्राथमिकता दी जाएगी। अब बात करें हम पूरे एड्रेस की, ये वेन्यू कहाँ पर है, तो मैं आपको इस वेन्यू के बारे में बता देता हूँ। देख सकते हैं आप, पीएम श्री केंद्रीय विद्यालय जगदलपुर, जो कि हाथ का चोरा जगदलपुर सीजी यानी कि छत्तीसगढ़ में है। एक बार देखिएगा, ये टेलीफोन नंबर है और ये ऑफिशियल वेबसाइट है। तो एक बार ज़रूर, एक बार यदि आप सूटेबल है तो ज़रूर आवेदन करें, सुनहरा अवसर है। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कीजिए ताकि इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।